नमस्कार प्यारे विद्यार्थियों, RPMBRIDGE YouTube channel में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। उत्तर प्रदेश राजस्व लेखपाल के लिए उत्तर प्रदेश विशेष यानी कि उत्तर प्रदेश से संबंधित प्रश्न हैं, जो उत्तर प्रदेश यानी कि UP triple S C exam के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट रहते हैं। स्पेशल उत्तर प्रदेश यानी कि उत्तर प्रदेश राज्य के बारे में यहाँ पर आज हम बात करने वाले हैं। तो उत्तर प्रदेश राजस्व लेखपाल के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है ये। ग्रामीण विकास से रिलेटेड यानी कि जो उत्तर प्रदेश राजस्व लेखपाल में आपका ग्रामीण विकास जो ग्रामीण प्रवेश जो टॉपिक आपका जुड़ा हुआ है, जो आपका सिलेबस में है, उससे रिलेटेड ये टॉपिक है। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक होने वाला है। वीडियो में अंत तक बने रहिएगा, बिना स्किप किए वीडियो को आपको अंत तक देखना है पूरा। और जो भी हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। चलिए बिना देरी किए हुए श्रृंखला की शुरुआत करते हैं। पहला क्वेश्चन आपके सामने है कि उत्तर प्रदेश में कितने, उत्तर प्रदेश कितने जिलों में विभाजित है। तो ये क्वेश्चन तो बिल्कुल सरल है, सभी को पता है कि उत्तर प्रदेश में जो टोटल डिस्ट्रिक्ट हैं वो प्यारे साथियों कितने हैं, 75। चलिए सेकंड क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश के उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति कौन करता है? प्रधानमंत्री, भारत का राष्ट्रपति या फिर सर्वोच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश या फिर राज्यपाल। तो प्यारे साथियों आपको बताना है कि उत्तर प्रदेश के उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति कौन करता है। तो उसकी नियुक्ति जो होती है प्यारे साथियों वो भारत के राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है, तो आपको याद रखना है। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर तीन की तरफ। राज्यसभा में कितनी सीटें उत्तर प्रदेश से हैं? तो आपको बताना है प्यारे साथियों कि राज्यसभा में उत्तर प्रदेश से कितनी सीटें हैं। तो प्यारे साथियों राज्यसभा में उत्तर प्रदेश से इकतीस सीटें हैं। तो क्वेश्चन नंबर तीन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दूसरा। चलिए आगे बढ़ते हैं। क्षेत्रफल की दृष्टि से उत्तर प्रदेश का भारत के राज्यों में कौन सा स्थान है, ये आपसे क्वेश्चन में पूछा गया है। तो प्यारे साथियों बताइए कि क्षेत्रफल की दृष्टि से उत्तर प्रदेश का भारत के राज्यों में कौन सा स्थान है। तो वो प्यारे स्थान, वो जो स्थान है वो आपका चौथा है। तो क्वेश्चन नंबर चार का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीसरा। चलिए आगे बढ़ते हैं। उत्तर प्रदेश में पचहत्तर जिलों सहित कितने प्रमुख मंडल हैं, ये आपसे क्वेश्चन में पूछा गया कि जिले तो पचहत्तर हैं लेकिन मंडल कितने हैं, ये आपसे क्वेश्चन में पूछा गया। तो प्यारे साथियों बताइए क्वेश्चन नंबर पाँच का राइट आंसर क्या होगा। विकल्प आपके सामने है, तो चलिए मिलवाते हैं क्वेश्चन नंबर पाँच के राइट आंसर से। क्वेश्चन नंबर पाँच का जो राइट आंसर होगा प्यारे साथियों ऑप्शन नंबर ए यानी कि अट्ठारह मंडल हैं टोटल उत्तर प्रदेश में। चलिए आगे बढ़ते हैं। उत्तर प्रदेश में लिंगानुपात वर्ष 2001 में आठ सौ अट्ठानवे से वर्ष 2001 में कितना पहुंच गया, यानी कि 2001 की अपेक्षा 2011 में कितना इजाफा हुआ है, ये आपसे क्वेश्चन में पूछा गया है। 2001 में जो लिंगानुपात था प्यारे साथियों वो आठ सौ अट्ठानवे था और 2011 में कितना है ये आपसे पूछा गया है। तो 912 है या 922 या 925 या फिर 930। तो प्यारे साथियों क्वेश्चन नंबर छः का जो राइट आंसर हो जाएगा वो आपका ऑप्शन नंबर ए यानी कि 912। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सात की तरफ। भारत की जन जनगणना 2011 के अनुसार उत्तर प्रदेश के प्रति वर्ग किलोमीटर जनसंख्या घनत्व क्या है? 620, 720, 829 या फिर 920। तो प्यारे साथियों जल्दी से बताइए अच्छे से आंसर करिएगा कि क्वेश्चन नंबर सात का सही उत्तर क्या रहने वाला है। तो प्यारे साथियों, क्वेश्चन नंबर सात का जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि आठ सौ उनतीस प्रति वर्ग किलोमीटर जनघनत्व है उत्तर प्रदेश राज्य का। चलिए आगे बढ़ते हैं। 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश का सबसे अधिक जनसंख्या वाला शहर कौन सा है? तो आपको बताना है प्यारे साथियों कि उत्तर प्रदेश का 2011 की जनगणना के अनुसार सबसे सर्वाधिक जनसंख्या वाला शहर कौन सा है? कानपुर, लखनऊ, अलीगढ़ या फिर बरेली। तो प्यारे साथियों, सर्वाधिक जनसंख्या वाला जो नगर है, शहर है, वो आपका लखनऊ है। तो याद रखना है क्वेश्चन नंबर आठ का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दूसरा। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर नौ, जिला अस्पतालों के लिए भारतीय लोक स्वास्थ्य मानकों के अनुसार 10 लाख जनसंख्या वाले प्रत्येक जिले में कम से कम कितने बिस्तर होने चाहिए, कितने बेड होने चाहिए, ये आपसे पूछा गया। हॉस्पिटल में अगर जनसंख्या जो है वो 10 लाख से ज़्यादा है तो कितने बेड होने चाहिए हॉस्पिटल में, ये आपसे क्वेश्चन में पूछा गया। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो प्यारे साथियों, क्वेश्चन नंबर नौ का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दूसरा। दस लाख से अधिक आबादी वाले ज़िले में जो अस्पताल में बेड की संख्या होनी चाहिए वो तीन सौ होनी चाहिए भारतीय लोक स्वास्थ्य मानक के अनुसार। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर दस की तरफ। केवल कितने प्रतिशत ग्रामीण परिवार की रसोई में मिट्टी के तेल से खाना बनाया जाता है, ये क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है। सात प्रतिशत, तेरह प्रतिशत, एक प्रतिशत या फिर चार प्रतिशत। तो प्यारे साथियों, क्वेश्चन नंबर दस का जो राइट आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर सी, यानी कि केवल एक प्रतिशत लोग ऐसे हैं जिनके घरों में आज भी मिट्टी के तेल से खाना बनता है। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर ग्यारह की तरफ कि कौन से शास्त्रीय नृत्य रूप का उत्तर प्रदेश में उद्भव हुआ है, ये आपसे पूछा गया। कथक, भरतनाट्यम, कुचिपुड़ी या फिर घूमर। तो प्यारे साथियों, क्वेश्चन नंबर ग्यारह का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि उत्तर प्रदेश में जिसका उद्भव हुआ है उसका नाम है कथक। चलिए आगे बढ़ते हैं। कौन सी उपभाषा राज्य के पश्चिमी भागों रोहिलखंड और ऊपरी दोआब में बोली जाती है? बुंदेलखंडी, खड़ी बोली, अवधी या फिर ब्रजभाषा। तो क्वेश्चन नंबर बारह का जो साथियों राइट आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर दूसरा, यानी कि खड़ी बोली। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर तेरह की तरफ। महाजनी प्रथा का सर्वप्रथम उल्लेख निम्नलिखित में से किस प्राचीन ग्रंथ में हुआ, ये आपसे क्वेश्चन में पूछा गया। रामायण, महाभारत, शतपथ ब्राह्मण या फिर उपनिषद। तो प्यारे साथियों, क्वेश्चन नंबर तेरह का जो राइट आंसर हो जाएगा वो आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, यानी कि शतपथ ब्राह्मण। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर चौदह की तरफ। उत्तर प्रदेश में प्रमुख रेल इंजन संयंत्र कहाँ पर स्थित हो? प्यारे साथियों, उत्तर प्रदेश में प्रमुख रेल इंजन जो संयंत्र है वो आपका मुगल सराय में स्थित है। तो क्वेश्चन नंबर चौदह का जो राइट आंसर हो जाएगा प्यारे साथियों ऑप्शन नंबर ए मुगल सराय। चलिए आगे बढ़ते हैं। उत्तर प्रदेश में किस प्रकार की मिलें सबसे अधिक संख्या में है, यानी कि उत्तर प्रदेश में मिलों की संख्या सर्वाधिक है, वो किस कौन सी मिलों की संख्या सर्वाधिक है? कपड़ा मिलों की या फिर चीनी मिल या फिर चावल मिल या फिर इस्पात मिल। तो प्यारे साथियों, चीनी मिलें जो हैं वो उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक हैं। तो क्वेश्चन नंबर पंद्रह का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दूसरा। चलिए आगे बढ़ते हैं। किस मंडल को विश्व के उत्कृष्टकालीन उद्योगों का केंद्र माना जाता है, ये क्वेश्चन में आपसे पूछा गया। मिर्जापुर, देवीपाटन, अलीगढ़ या फिर आजमगढ़। तो प्यारे साथियों बताइए क्वेश्चन नंबर सोलह का राइट आंसर क्या होगा। तो चलिए मिलवाते हैं क्वेश्चन नंबर सोलह के राइट आंसर से। क्वेश्चन नंबर सोलह का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि मिर्जापुर। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सत्रह।
उत्तर प्रदेश के निम्नलिखित शहरों में से किसमें पीतल उत्पादों का अधिकतम निर्यात किया जाता है? मुरादाबाद, वाराणसी, कानपुर या फिर लखनऊ। तो प्यारे साथियों क्वेश्चन नंबर सत्रह का जो राइट आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर ए यानी कि मुरादाबाद। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर अठारह की तरफ। उत्तर मध्य रेलवे का मुख्यालय कहाँ स्थित है, ये आपसे क्वेश्चन में पूछा गया प्यारे साथियों। झांसी, इलाहाबाद, गाजियाबाद या फिर आगरा। तो उत्तर मध्य रेलवे का जो मुख्यालय है प्यारे साथियों वो इलाहाबाद में स्थित है। क्वेश्चन नंबर अठारह का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दूसरा। चलिए आगे बढ़ते हैं। चमड़े की वस्तुओं के लिए प्रसिद्ध जिले हैं। चमड़े की वस्तुओं के लिए प्रसिद्ध कौन कौन से जिले हैं ये आपसे पूछा गया। आगरा और कानपुर, सोनभद्र और इलाहाबाद, जौनपुर और रामनगर या फिर मुरादाबाद और लखनऊ। तो प्यारे साथियों चमड़ा के लिए जो फेमस है वो आपके आगरा और कानपुर। तो इस हिसाब से ऑप्शन नंबर ए जो है क्वेश्चन नंबर उन्नीस का बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा प्यारे साथियों। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला जो आपका इसी वीडियो में टॉपिक है उत्तर प्रदेश के प्रमुख लोक नृत्य। तो चलिए आइए उत्तर प्रदेश के प्रमुख लोक नृत्य को भी जान लेते हैं। ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है उत्तर प्रदेश राजस्व लेखपाल के लिए। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला जो टॉपिक है प्रमुख लोक नृत्य यानी कि नृत्य और कौन सा नृत्य किस क्षेत्र में फेमस है ये हम यहाँ पर डिस्कस कर रहे हैं। तो चरकुला नृत्य जो है प्यारे साथियों ब्रजभूमि क्षेत्र में फेमस है। चरकुला नृत्य ब्रजभूमि, तो याद रखना है चरकुला ब्रजभूमि क्षेत्र के लिए फेमस है। पाई डंडा बुंदेलखंड के लिए फेमस है प्यारे साथियों। जो पाई डंडा लोक नृत्य है उत्तर प्रदेश का वो बुंदेलखंड के लिए फेमस है। चलिए आगे बढ़ते हैं। राई नृत्य जो है वो बुंदेलखंड, ये भी आपका बुंदेलखंड के लिए है। राई नृत्य ये भी आपका बुंदेल बुंदेलखंड क्षेत्र से संबंध रखता है। दीपावली ये भी आपके बुंदेलखंड क्षेत्र से संबंधित रखता है। तो आपको याद रखना है प्यारे साथियों कि चरकुला ब्रजभूमि, पाई डंडा बुंदेलखंड, राई बुंदेलखंड, दीपावली बुंदेलखंड, सैरा जो है ये भी आपका बुंदेलखंड एरिया में सर्वाधिक रूप से मनाया जाता है सैरा नृत्य। चलिए आगे बढ़ते हैं। कार्तिक गीत ये भी आपका बुंदेलखंड में है प्यारे साथियों। तो सर्वाधिक उत्तर प्रदेश के जो नृत्य हैं वो बुंदेलखंड से संबंध रखते हैं। कार्तिक गीत बुंदेलखंड। आगे बढ़ते हैं। कर्मा, कर्मा जो है मिर्जापुर और सोनभद्र जिले में सर्वाधिक रूप में मनाया जाता है प्यारे साथियों। जो कर्मा नृत्य है वो मिर्जापुर और सोनभद्र जिले के लिए प्रमुख है। चलिए आगे बढ़ते हैं। चौरसिया जौनपुर, तो प्यारे साथियों जो चौरसिया नृत्य है वो आपको जौनपुर जिले के लिए बहुत ही फेमस है। नटवरी पूर्वी उत्तर प्रदेश, नटवरी नृत्य जो है प्यारे साथियों पूर्वी उत्तर प्रदेश के लिए है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला जो आपका एक टॉपिक है प्रमुख लोकगीत। तो उत्तर प्रदेश के जो उत्तर स्पेशल उत्तर प्रदेश के जो लोकगीत हैं उनको यहाँ पर हमने कवर किया है, तो आइए उनको भी जान लेते हैं। पहला लोकगीत है आपका रसिया। तो रसिया जो है वो आपका ब्रजभूमि क्षेत्र से संबंध रखता है प्यारे साथी। जो रसिया लोकगीत है वो आपका ब्रजभूमि क्षेत्र से संबंध रखता है। कजरी मिर्जापुर क्षेत्र से संबंध रखता है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। रसिया भी इंपॉर्टेंट है और कजरी भी इंपॉर्टेंट है, काफ़ी बार एग्जामों में पूछा जा चुका है। रसिया ब्रजभूमि क्षेत्र में, कजरी कजरी मिर्जापुर क्षेत्र में। आला जो है वो बुंदेलखंड, आला जो आपका लोकगीत है वो बुंदेलखंड के लिए फेमस है।
तो प्यारे साथियों, आला जो है वो आपका बुंदेलखंड क्षेत्र से संबंध रखता है, आला बुंदेलखंड क्षेत्र से संबंध रखता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। बिरहा जो है वो पूर्वांचल क्षेत्र से संबंध रखता है, तो आपको याद रखना है कि जो बिरहा है वो पूर्वांचल क्षेत्र से संबंध रखता है। आगे बढ़ते हैं। अगला जो आपका टॉपिक है प्यारे साथियों, अनुसूचित जनजाति यानी कि उत्तर प्रदेश में कौन कौन सी जनजातियां निवास करती हैं, आइए उसके बारे में भी जानकारी कर लेते हैं। उत्तर प्रदेश स्पेशल उत्तर प्रदेश जीके है ये, तो उत्तर प्रदेश के सभी एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है ये। चलिए आगे बढ़ते हैं। उत्तर प्रदेश की जनजातियाँ, कौन सी जनजाति कौन सी जनजाति किस जिले में रहती है, तो आइए थोड़ी उत्तर प्रदेश की जो जनजातियां हैं, अनुसूचित जनजातियां, उनके बारे में थोड़ी सी चर्चा कर लेते हैं। गोंड समूह, तो प्यारे साथियों जो गोंड समूह जनजाति है वो महाराजगंज, सिद्धार्थनगर, बस्ती, गोरखपुर, देवरिया, मऊ, आजमगढ़, जौनपुर, मिर्जापुर एवं सोनभद्र, इन सभी जिलों में गोंड समूह जनजाति जो है वो सर्वाधिक रूप में पाई जाती है। आगे बढ़ते हैं। खरवार समूह, तो जो खरवार समूह है वो देवरिया, बलिया, गाजीपुर, वाराणसी और सोनभद्र डिस्ट्रिक्ट में सर्वाधिक रूप में पाई जाती है खरवार समूह जनजाति। चलिए आगे बढ़ते हैं। सहरिया जनजाति, सहरिया जनजाति स्पेशल ललितपुर में पाई जाती है। प्यारे साथियों उत्तर प्रदेश में ललितपुर में सहरिया जनजाति का निवास है। आगे बढ़ते हैं। पहाड़िया, पहाड़िया जो जनजाति है प्यारे साथियों वो सोनभद्र जिले में निवास करती है। बैगा जनजाति, बैगा जनजाति आपकी सोनभद्र जिले में निवास करती है। प्यारे साथियों ये जनजाति बहुत ही इंपॉर्टेंट है, काफ़ी बार क्वेश्चन में पूछा गया है। बैगा जनजाति जो है वो आपकी सोनभद्र जिले में है। आगे बढ़ते हैं। पाखा और पनिका, ये सोनभद्र और मिर्जापुर में प्यारे साथियों पाई जाती है। पाखा और पनका जनजाति जो है वो मिर्जापुर में पाई जाती है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगरिया सोनभद्र में पाई जाती है। प्यारे साथी जो अगरिया जनजाति है वो आपकी सोनभद्र में पाई जाती है। आगे बढ़ते हैं। पटारी सोनभद्र में, प्यारे साथियों जो पटारी जनजाति है ये भी आपकी सोनभद्र जिले में पाई जाती है सर्वाधिक रूप में। आगे बढ़ते हैं। चेरो जनजाति सोनभद्र और वाराणसी में पाई जाती है। प्यारे साथियों चेरो जनजाति जो है वो सोनभद्र और वाराणसी में पाई जाती है। चलिए आज के लिए इस टॉपिक में इतना ही, मिलते हैं कुछ ही देर में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए टॉपिक को रिवीजन करते रहिएगा और वीडियो आपको कैसा लगा एक प्यारा सा कमेंट करके आपको बताना है। वीडियो अगर पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करिएगा। हाँ, और साथ ही में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलना। जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब कर लिया है उनको बहुत बहुत धन्यवाद, और जिन्होंने अभी तक नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। RPMBRIDGE यूट्यूब चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। धन्यवाद।